प्यारे छात्रों, कक्षा बारहवीं के छात्रों के लिए अर्थशास्त्र अर्धवार्षिक परीक्षा के लिए पेपर यहाँ पर मैं लेकर के आ चुका हूँ, जिसमें आपको तीन घंटे का समय मिलने वाला है। गाइस उम्मीद करूँगा अगर आप इस पूरे पेपर को अच्छे से तैयार कर लोगे तो अर्थशास्त्र के पेपर में अच्छे अंक लाने से आपको कोई नहीं रोक सकता। यहाँ पर पहला क्वेश्चन कुछ इस तरीके से रहेगा, जिसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रहेंगे, व्यष्टि अर्थशास्त्र का अर्थ क्या है? चार ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे, राइट ऑप्शन पे आपको टिक लगाना है। इसके बाद गाइस यहाँ पर दूसरा क्वेश्चन है, व्यष्टि अर्थशास्त्र तथा समष्टि अर्थशास्त्र दोनों हैं, क्या है दोनों? परस्पर पूरक हैं या विरोधी हैं या परस्पर भिन्न है या इनमें से कोई नहीं। गाइस जैसा कि आपको पता ही होगा, ये सभी papers physics Hindi YouTube channel पर अपलोड किए जा रहे हैं, तो सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इसके बाद इन पेपर्स के सॉल्यूशन भी बहुत जल्द अपलोड कर दिए जाएँगे। तीसरा क्वेश्चन है, निम्न में से किस अर्थव्यवस्था में सामाजिक हित एवं कल्याण को महत्व दिया जाता है? पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में, समाजवादी अर्थव्यवस्था में, मिश्रित अर्थव्यवस्था में या फिर अविकसित अर्थव्यवस्था में। इसके बाद गाइस चौथा क्वेश्चन है, उत्पादन प्रारंभ होने से पहले निम्न में से कौन सी लागत पाई जाती है? कुल लागत, सीमांत लागत या फिर स्थिर लागत या फिर परिवर्तनशील लागत। चार ऑप्शन देख सकते हो, राइट ऑप्शन पर आपको टिक लगाना है। पांचवा क्वेश्चन कुछ इस तरीके से रहने वाला है, चार ऑप्शन यहाँ पे दिए हुए हैं, निम्न में से कौन सा स्थिर लागत का उदाहरण नहीं है? भूमि तथा भवन पर व्यय, प्लांट एवं मशीनरी पर व्यय, अस्थायी श्रमिकों का मजदूरी और वेतन या फिर लाइसेंस फीस। एंड गाइस जो छठवां क्वेश्चन पूछा गया है काफी इंपोर्टेंट है, मुद्रा का प्राथमिक कार्य है मूल्य का संचय, मूल्य का मापन, आय का वितरण या फिर भावी भुगतान। तो इस तरीके से गाइस यहाँ पर पहला क्वेश्चन खत्म कर दिया हमने। अगर आपको ये सभी क्वेश्चन पेपर डायरेक्टली डाउनलोड करने हैं तो आपको गूगल पर सर्च करना पड़ेगा physics hindi डॉट कॉम, इस वाली वेबसाइट पर जाकर के आप डायरेक्टली डाउनलोड कर पाओगे, क्योंकि इस वेबसाइट पर MP Board के स्टूडेंट के लिए पूरा स्टडी मटेरियल फ्री में प्रोवाइड कराया जाता है। तो एक बार गूगल पर सर्च करें physics Hindi dot com, website पर जाएँ और डाउनलोड करें। दूसरा क्वेश्चन है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। मुद्रा वह धुरी है जिसके डैश डैश अर्थ विज्ञान केंद्रीय है, इसमें क्या आएगा वो बताना है आपको। दूसरे क्वेश्चन में यहां पर पहली रिक्त स्थान दिया है, का आशय किसी वस्तु की ऐसी कीमत निर्धारित करना है जो संतुलित में रहती है। तीसरा क्वेश्चन देखिए, कीमत छत को डेड डैश भी कहा जाता है। चौथा क्वेश्चन है, मांग का नियम एक डेड डैश कथन है, इसमें क्या भरा जाएगा। इसके बाद आप यहां पे देख सकते हो पांचवा क्वेश्चन है, जब वस्तु की मांग से परिवर्तन उसके मूल्य में परिवर्तन से कम हो तो मांग की लोच डेड डैश होगी, क्या होगी। छठवां क्वेश्चन आप देख सकते हो, डेड डैश बैंक का नोट निर्गमन पर एकाधिकार है।
एंड सातवां क्वेश्चन है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया देश का बैंक। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन हो, डाउट हो या कंसेप्ट हो, समझ में नहीं आ रहा है, किसी भी बोर्ड का हो, जेई या नीट का हो, तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। Filo ऐप है जो आपको 24 एंड 7 our तीन इजी स्टेप में आपको सभी क्वेश्चंस का सॉल्यूशन देना है। प्ले स्टोर पर जाना है, सर्च कर लेना है Filo ऐप, डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद अपने मोबाइल नंबर से इस तरीके से साइन अप कर लेना है। उसके बाद जो भी आपका क्वेश्चन है उसको आप टेस्ट कर सकते हो या क्रॉप करके फोटो डाल सकते हो। उसके बाद 60 सेकंड में Filo के टॉप ट्यूटर यहाँ पर आपसे कनेक्ट हो जाएंगे और आपके क्वेश्चन का लाइव सॉल्यूशन यहाँ पर बताया जाएगा। क्लास सिक्स से लेकर के ट्वेल्थ तक के स्टूडेंट के लिए कोई भी सब्जेक्ट है, कोई भी क्वेश्चन हो, यहाँ पर आपको इंस्टेंट सॉल्यूशन मिल जाएगा। लिंक डिस्क्रिप्शन में जाइए, Filo ऐप को डाउनलोड कीजिए। कहलाता है। तो यहाँ पर ये रिक्त स्थान हो गए। pdf download करनी है तो गूगल पर सर्च करें physics Hindi dot com, website पर जाएं, फटाफट से डाउनलोड कर लें। सही जोड़ी का आप यहाँ से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसके बाद जो क्वेश्चन आते हैं ये काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है आपकी अर्धवार्षिक परीक्षा, फाइनल बोर्ड परीक्षा, जितनी परीक्षा है उन सभी के लिए। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, आदि मानव का जीवन यापन किस पर आधारित था? माइक्रो शब्द की उत्पत्ति ग्रीक भाषा के किस कौन से शब्द से हुई थी? मुद्रा के दो प्रमुख आपको कार्य बताने हैं। संसद में बजट कौन प्रस्तुत करता है? सरकारी बजट का उद्देश्य बताइए। मुद्रा की तरलता से आपका क्या आशय है? और आवर्ती जमा खाता क्या है? यहां पर ये सभी एक एक नंबर के क्वेश्चन हैं। इसके बाद ट्रू एंड फॉल्स आते हैं, तो गाइस इनका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। हमारे टेलीग्राम चैनल को अवश्य ज्वाइन करें, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, क्योंकि वहां पर हम pdf भी प्रोवाइड कराते हैं। या फिर आपको डायरेक्टली pdf download करनी है तो गूगल पर सर्च करें physics Hindi dot com, website पर जाएं और डाउनलोड कर लें। अब गाइस यहाँ पर दो दो नंबर, तीन तीन नंबर और चार चार नंबर के सभी क्वेश्चंस आने वाले हैं। तो देखिए अवसर लागत किसे कहते हैं ये आपको बताना है। सातवां क्वेश्चन आप यहाँ पे देख सकते हो, उपयोगिता विश्लेषण की विधियों के बारे में संक्षेप में आपको बताना है। इसके बाद आठवां क्वेश्चन है, आय प्रभाव को समझाइए, आय प्रभाव क्या है? दीर्घकालीन उत्पादन फसल से आप क्या समझते हो ये आपको बताना है। इसके बाद देखिए गाइस दसवां क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया वो है, फर्म को संतुलित ज्ञान संतुलित ज्ञात करने की कुल आगम तथा कुल लागत विधि तथा सीमांत आगम व सीमांत लागत विधि का तुलनात्मक आपको वर्णन करना है। मुद्रा के दो सहायक कार्य लिखिए, very very most important question है, इसको अच्छे से याद कर लेना गाइज। बारहवां क्वेश्चन क्या है, राष्ट्रीय आय की गणना की उत्पादन विधि को स्पष्ट रूप में समझाइए। थर्टीन क्वेश्चन पर बढ़े तो केंद्रीय बैंक क्या होती है, इसकी आपको डेफिनेशन लिखनी है गाइज। चौदहवां क्वेश्चन आप देख सकते हो यहाँ पर, उपयोगिता विश्लेषण की विधियों के बारे में आपको संक्षेप में बताना है। पंद्रहवां क्वेश्चन आप यहाँ पे देख सकते हो, उत्पादन फसल की विशेषताओं को संक्षेप में बताइए। तो गाइज अभी हम इन सभी क्वेश्चंस के सॉल्यूशन की बात करें तो यहाँ पर फटाफट से मैं आपको सॉल्यूशन दिखा देता हूं। अवसर लागत किसे कहते हैं, इसका सॉल्यूशन आप ये देख सकते हो।
उपयोगिता विश्लेषण की विधियों के बारे में लिखिए, ये यहाँ पर विधियाँ लिखी हुई हैं। आय प्रभाव को समझाइए, उसका आंसर आप यहाँ पे देख सकते हो। क्योंकि सभी क्वेश्चंस के सॉल्यूशन यहाँ पर दे दिए गए हैं, फटाफट से आप इनको डाउनलोड कर लीजिए। गूगल पर सर्च कीजिए physics hindi डॉट कॉम और पर्टिकुलर सब्जेक्ट को सेलेक्ट कीजिए और इसका pdf download कर लीजिए। दीर्घकालीन उत्पादन फ़सल से क्या से आप देख सकते हो यहाँ पर। उसके बाद ये क्वेश्चन से इसका आंसर आपको ये मिल जाएगा। मुद्रा के सहायक कार्य आप देख सकते हो, ये इसके सहायक कार्य हो गए। राष्ट्रीय आय की गणना की उत्पादन विधि ये आप देख सकते हो। केंद्रीय बैंक की परिभाषा ये देख सकते हो आप। इसका चौदह में क्वेश्चन का आंसर ये रहा आपके सामने। फ़सल उत्पादन की विशेषताएँ ये देख सकते हो आप। तो गाइस इस तरीके से यहाँ पर कंप्लीट पेपर विद सॉल्यूशन हमने आपको प्रोवाइड करा दिया। तो अर्थशास्त्र के पेपर में अब आपके अच्छे नंबर लाने से कोई नहीं रोक सकता है।